ब्यावर में रविवार को एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है, जहां सांड के सींग मारने से एक युवक की मौत हो गई। घटना का CCTV footage भी सामने आया है। इसमें स्पष्ट नजर आ रहा है कि सांड ने सींग मारकर युवक को उछाल दिया। इसके बाद युवक सिर के बल सड़क पर गिर गया और अचेत हो गया। घटना मसूदा रोड के इंदिरा नगर क्षेत्र की है। पूर्व पार्षद संपत्ति बोहरा ने बताया कि जय सिंह उम्र पैंतालीस साल पुत्र श्रवण इंदिरा नगर के फुलवारी मोहल्ले में रहते थे। रविवार सुबह करीब साढ़े आठ बजे वे घर से निकले थे। घर से पचास मीटर दूर गली में उन पर सांड ने हमला कर दिया। घटना की सूचना परिजन को मिली तो वे उन्हें एक हॉस्पिटल लेकर पहुंचे, जहां डॉक्टर ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। परिजन बिना पोस्टमार्टम के ही शव अपने साथ ले गए। जय सिंह पेंटर थे और अविवाहित थे। वे अपने बड़े भाई के परिवार के साथ रहते थे। इस घटना से क्षेत्र के लोगों में नगर परिषद प्रशासन के खिलाफ रोष है। पूर्व पार्षद संपत्ति बोहरा का आरोप है कि नगर परिषद प्रशासन आवारा जानवरों को लेकर कोई कार्रवाई नहीं कर रहा। परिषद एक बड़ी रकम आवारा जानवरों को पकड़ने के लिए ठेकेदार को दे रही है, लेकिन परिणाम कुछ नहीं। ठेकेदार आवारा जानवरों को बीच बाजार या मुख्य मार्ग से पकड़कर राजमार्ग या बाहरी क्षेत्रों में छोड़ देते हैं। ये जानवर रिहायशी क्षेत्रों में आकर लोगों को निशाना बनाते हैं। उन्होंने परिषद से मांग की है कि आवारा जानवरों को पकड़ने और उन्हें निर्धारित स्थान पर छोड़ने के लिए ठेकेदार को पाबंद करें।